आज कल आमीर खान भी काफी मीडिया की सुर्खियां पकड़े हुए हैं तपर सारिवार ही सुलख्यों में बना हुआ है जुनेद खान को जहाँ एक तरह फिल्म में काम नहीं मिलना वही पर ईरा खांग अपने डेब्यू फिल्म की तियारी कर रही है वो बॉलिवुद में कदम रखने की तियारी कर रही है जहां जुनेद दर दर ठोक रिखा रही है बिना अपने पिता की मदद मांगे वो बॉलिवुद में काम करना चाहते हैं कई बार जुनेद को लोगों ने र बता दे हाली में खबर आ रही है कि आप सभी की चहीति आमिर खान उनके खिलाब भाजपानेता ने एफ़ाई अदर्ज करवाई है और माना ज़ा रहा है कि आमिर खान को जल्द ही जेल हो सकती है चलिए आपको बताते हैं पूरा मामला बॉलिवुड के मिस्टर पर्फेक्शनिस्ट आमिर खान इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म लाल सिंग चड़ा की शूटिंग में बिजी है जिसके चलते बुद्वार एक्टर गाजियाबाद के ट्रॉनिका सिटी स्तेत रूपा फैक्टरी में फिल्म की शूटिंग करने आ फिल्म शूटिंग पर आये आमिर खान के खिलाब लोनी विधायक ननकिशोर गुजन ने ट्रॉनिका सिटी थाने में लॉकडाउन नियोमो का उलद्धन करने के खिलाब मामला दर्जकर आया है बता दे और उन्हें शिकायत में लिखा है कि अभिनीता आमिर खान अपनी टी उन्होंने आमिर खान के खिलाब करोना मामायरे के नियोमो का उलंदन करने के लिए मुकदमा दर्जकर करनी की मांगी है वहीं आपको बता दें आमिर खान के आने वाली जानकारी मिलने पर वहां उनके फैंस इकठा हो गए और शूटिंग पूरी होने पर आमिर ने अपने फैंस के साथ कुछ तस्वीरे भी खिचवाई थी जो बात में विवाद की असली वजाबानी दरसल इन तस्वीरों में आमिर ने मास्क नहीं लगाया था जैसे ही कैप्चिन के साथ ये फोटो यह इंटरनेट पर पोस्ट हुई तो इस पर विरोध शुरू हो गया आकर आमिर का इतने बड़े सेलब्रिटी हैं उन्होंने मास्क की क्यों नहीं लगाया जहां वो लोगों का एक्जामपल साबित हो सकते थे वहां पर वो खोड़ी रूस ब्रेक करते होई दिखाई दिये ऐसी ही खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रही नेक्स नाइन यूज और मैं हूँ आपके साथ सादिका कौन धन्यवाद